हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nidhi Sekhon है। मैं आर्ट पढ़ाती हूँ और आर्ट के बारे में लिखती भी हूँ। इस वीडियो में हम टर्म वन के सारे टॉपिक्स RAJASTHANI PAHARI MUGHAL DECCAN के MCQs की प्रैक्टिस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, जैन कल्पसूत्र शैली राजस्थानी लघु चित्र की किस उपशैली में शुरू और विकसित हुई? जैन कल्पसूत्र शैली का टाइम पीरियड आता है टेन टू फिफ्टीन सेंचुरी और ये राजस्थान में भी डेवलप हुई थी क्योंकि ये भी उसका एक इम्पॉर्टेंट सेंटर था। और लघु चित्र शैली जो राजस्थान की है उसका पहला सेंटर मेवाड़ था। तो शुरू के चरणों में जैन कल्पसूत्र शैली का प्रभाव मेवाड़ पर काफ़ी ज़्यादा देखा गया, तो हमारा आंसर है सी मेवाड़। सेकेंड क्वेश्चन, किसने दो फारसी कलाकारों मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुस समद को अपने दरबार में स्टूडियो स्थापित करने के लिए आमंत्रित किया था? अगर आपको ध्यान हो, थोड़ा हिस्ट्री की तरफ जाएं, हुमायूं और शेरशाह सूरी की लड़ाई में हुमायूं पराजित हुए थे और वे फिर जाके पर्शिया में उन्होंने जाके शरण ली थी। तो वहाँ उन्होंने बेहजाद की पेंटिंग्स को देखा और वो काफ़ी उससे इम्प्रेस हुए थे। वहाँ बेहजाद के आगे जो शिष्य थे मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुस समद, हुमायूं ने उन दोनों को अपने दरबार में स्टूडियो बनाने के लिए आमंत्रित किया था। सो डी हुमायूं हमारा करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न, उस शासक का नाम बताइए जिसने अपने पिता की मृत्यु के बाद हमजा नामा पर काम जारी रखा। हमजा नामा पैगंबर मोहम्मद के चाचा हमजा की कहानियों पर आधारित है जो चौदह खंडों में वॉल्यूम्स में बनी। इसमें चौदह सौ इलस्ट्रेशंस हैं, चित्र हैं और इसे लगभग पंद्रह साल लगे बनने में। यह मीर सैयद अली और अब्दुस समद के सुपरविजन के अंडर बनाई गई थी। इसे हुमायूं ने शुरू कराया था जिसे बाद में अकबर ने खत्म कराया। तो बी अकबर हमारा सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है match the tables. Table one, first Kabir और रायदास में हमें कपड़ा बुनते संत कबीर नजर आते हैं। Second, Krishna lifting mount Govardhan में दैवीय चमत्कार है जिसमें श्री कृष्ण ने पूरा का पूरा माउंटेन अपनी उंगली पर उठाया हुआ है। फिर तीसरे में मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह में हमें शाहजहां जो एक राजा थे उनके सिर के चारों ओर हरा निम्बस या प्रभा मंडल दिखाई देता है। फिर falcon on the bird rest में देवनागरी में लिखे हुए हैं शब्द जैसे उत्तम और बाहरी। तो fourth one C, two A, three D और फोर बी हमारा सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानादिल दारा शिकोह किस मुगल शासक के शासनकाल में बनाई गई थी? दारा शिकोह शाहजहां के पुत्र थे और शाहजहां काल 1658 में ऑलमोस्ट खत्म हो गया था। ये पेंटिंग 1658 में बनी, सो शाहजहां हमारा सही जवाब है बी। अगला क्वेश्चन फिर से match the tables. Table one, बादशाहनामा शाहजहां काल के दौरान बनाई गई थी। काले और सफ़ेद रंग में काले के लिए कोयला और सफ़ेद रंग के लिए शेल्स को ग्राइंड किया जाता था। थर्ड, लंबी सफ़ेद माला पहने हरि, हरि श्री कृष्ण को कहते हैं, तो B Krishna lifting mount Govardhan. फिर फोर्थ, मिस्किन अकबर के अधीन थे जो मास्टर चित्रकार के रूप में काम करते थे। तो फोर्थ यानी four, one D, two B, three C, four A हमारा सही जवाब है। अब कुछ क्वेश्चंस असर्शन ऑन रीजनिंग के। असर्शन मतलब अभिकथन, जिसे कथन कहें या इजी लैंग्वेज में हम स्टेटमेंट बोल सकते हैं। रीजन मतलब उसका तर्क या उसकी व्याख्या। तो असर्शन रीजनिंग क्वेश्चंस में हमें दोनों सेंटेंसेस में बीच का तालमेल, उसकी व्याख्या या उसका आपस में क्या कनेक्शन बन रहा है उसे देखना है और फिर सही आंसर उस पर हमें ओएमआर शीट में ब्लैकन करना है। तो ये क्वेश्चन है, ए मतलब assertion statement, Mughal painting handmade sheet पर बनाई गई जाती थी जो इस उद्देश्य के लिए विशेष रूप से तैयार किया जाता था। ये बिल्कुल सही है क्योंकि सारी Mughal paintings, Mughal miniatures handmade sheet पर ही बनी हुई हैं। फिर रीजन स्टेटमेंट कह रही है कि शासकों द्वारा चुने गए चित्रों को फ्रेम करके विभिन्न मुगल मुगल राजधानियों में महलों की दीवारों पर टांग दिया जाता था। ये अगर आप देखें स्टेटमेंट तो गलत है क्योंकि ये जो मिनिएचर्स थे ये बहुत छोटे होते थे और इसमें बहुत सारी डिटेल्स बहुत बारीकी से काम किया जाता था, तो इन्हें एल्बम्स में लगाकर हाथ में पकड़ कर देखा जाता था, इन्हें कभी भी दीवारों पर लगाने का कोई भी उद्देश्य नहीं था। तो हमारा सही जवाब है third, A is true but R is false, यानी असर्शन सही है लेकिन उसका तर्क आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से असर्शन रीजनिंग का। असर्शन स्टेटमेंट में लिखा है, फारसी चित्रकार बेहजाद को बाबर ने अपने दरबार में एक स्टूडियो स्थापित करने और शाही पेंटिंग बनाने के लिए आमंत्रित किया था। ये सेंटेंस देखने में ठीक लग रहा है लेकिन बाबर गलत है क्योंकि ये काम हुमायूं ने किया था। तो तर्क कहता है कि बाबर के इतिहास यानी उसके क्रॉनिकल्स में जिन आर्टिस्ट का उल्लेख है उनमें बेहजाद भी हैं। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि बाबर को बेहजाद का काम काफ़ी पसंद था और उनके इतिहास में बेहजाद के बारे में उल्लेख किया गया है। तो हमारा सही जवाब होगा फोर्थ, जिसमें है कि ए गलत है लेकिन आर सही है। A is false but R is true, so fourth. अगला प्रश्न, ए स्टेटमेंट बोल रही है जहांगीर ने उस्ताद मंसूर को नादिर उल असर की उपाधि दी। ये बिल्कुल सही है, जहांगीर ने ही उपाधि दी थी। इनफैक्ट सारे जो मुगल राजा थे वे अपने लोगों को ऐसे ही सम्मानित करते थे। आर में लिखा है जहांगीर के पास विदेशी पक्षियों और जानवरों का एक अच्छा संग्रह था और उसने उन पर चित्र बनवाए। हमारे सिलेबस में भी है falcon on the bird rest, तो जहांगीर के पास अच्छी कलेक्शन थी और वो सब पे चित्र भी बनवाते थे। लेकिन ए और आर का आपस में कनेक्शन नहीं है क्योंकि दोनों में अलग अलग बातें की जा रही हैं। तो सेकंड, बोथ ए और आर दोनों सत्य हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है, हमारा सही जवाब है।
अगला प्रश्न, राजस्थानी लघु चित्रों का सबसे प्रारंभिक केंद्र मेवाड़ था। इसी तरह पहाड़ी लघु चित्र कला का सबसे प्रारंभिक केंद्र था डैश। तो राजस्थान का हम पढ़ चुके हैं, मेवाड़ था क्योंकि वहीं से शुरू हुआ। और पहाड़ी का सबसे पहले आता है बसोली, क्योंकि बसोली से ही आगे गुलेर, चंबा, कांगड़ा सब जगह ये फैला। तो सी बसोली हमारा सही जवाब है। आगे चलते हैं, किस पहाड़ी उपशैली में गहनों को अंकित करने के लिए हरे रंग के बीटल के पंखों के उपयोग की अनूठी विशेषता है? ये एक्चुअली एक बहुत अनूठी विशेषता है, क्योंकि बसोली में अगर आप देखें तो ये जो ग्रीन कलर की आपको ज्वेलरी में नज़र आ रहे हैं, ये उस, ये इंसेक्ट के पंख हैं जो जिसे बीटल कहते हैं इंग्लिश में। ये फोटो भी आप देख सकते हैं। पहाड़ी एरियाज में इस तरह के बीटल्स बहुत पाए जाते हैं। तो ये एक बहुत अनूठी विशेषता है पहाड़ी स्कूल की, स्पेशली बसोली की। तो बी बसोली हमारा सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पालम भागवत के चित्रों को चित्रकला के किस उपशैली में देखा जा सकता है? ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है। ये आप दोनों पिक्चर्स देख सकते हैं। ये पालम भागवत की है और जैसा इसमें विजिबल है ये काफ़ी अभी बेसिक है, बहुत मेच्योरिटी नहीं है जैसे बाद के चरणों में देखी जा सकती है। ये बना था इंडियन हिस्टोरियंस के हिसाब से 1540 टू 42 के बीच में, और जो फॉरेन हिस्टोरियन है, जो इतिहासकार है, उन्होंने 1520s का टाइम दिया है। ये सिक्सटीन सेंचुरी में आया और ये शुरू के मेवाड़ उपशैली में ये वाली चित्रकला में देखा गया है। तो ए मेवाड़ उपशैली हमारा सही जवाब है। अब एक दो क्वेश्चन असर्शन और रीजनिंग के। असर्शन स्टेटमेंट में लिखा है, रागमाला पेंटिंग सुंदर सुलेख यानी कैलीग्राफी में रागों और रागिनियों का चित्रण है। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इनमें कैलीग्राफी नहीं है, इनमें रागों और रागिनियों का मानवीकरण है। आर स्टेटमेंट में लिखा है, विभिन्न रागमाला पेंटिंग्स में भाव के प्रभाव को बढ़ाने के लिए प्रकृति की सुंदरता का उपयोग किया गया है। ये बिल्कुल सही है क्योंकि भाव को दर्शाने के लिए प्रकृति को एक साधन बनाया गया ताकि भाव और अच्छे से प्रकट हो सके। तो चौथा यानी ए गलत है बट are सही है, हमारा सही जवाब है। Next question, A assertion statement में लिखा है, साहित्यिक ग्रंथ यानी लिटरेरी टेक्स्ट पहाड़ी चित्रकारों के पसंदीदा विषयों में से थे। ये बिल्कुल सही है, ये सिर्फ पहाड़ी ही नहीं बाकी मिनिएचर आर्टिस्ट के भी पसंदीदा विषय थे। फिर आर में लिखा है, पहाड़ी क्षेत्र की प्राकृतिक सुंदरता यहाँ चित्रित लघु चित्रों की पृष्ठ पृष्ठभूमि है। ये भी बिल्कुल सही है, नेचुरल ब्यूटी आपको बैकग्राउंड में नजर आती है। लेकिन ए और आर ऊपर लिटरेरी टेक्स्ट की बात हो रही है, नीचे नेचुरल ब्यूटी की बात हो रही है। तो सेकंड कि दोनों सत्य हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है, हमारा सही जवाब है। तो second is our answer. Next question, Mughal और दक्कन के स्कूलों में प्रभाव का समान स्रोत यानी कॉमन इन्फ्लुएंस कौन सा है? बी डच कला और सी यूरोपीय कला दोनों हमें मुगल और चित्रों, मुगल और दक्कन में नजर आती है। लेकिन लिपाक्षी भित्ति चित्र अगर आप देखें, लिपाक्षी म्यूरल सिर्फ दक्कन में इन्फ्लुएंस है। लेकिन सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस अगर आप देखें और सबसे स्ट्रॉन्ग जो इन्फ्लुएंस है वो पर्शियन मिनिएचर्स की यानी फारसी लघु चित्रों की है। सो ए हमारा सही जवाब है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल प्रभाव से पहले दक्कन के लघु चित्रों पर कौन से प्रभाव थे? इसके लिए अगर हम मैप देखें तो हमें ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी। ये दक्कन का जो क्षेत्र है, ये नर्मदा और कृष्णा रिवर के बीच का जो उच्च स्थली है वो एरिया दक्कन में आता है। इसमें मेन जो सेंटर्स थे वे थे अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा और हैदराबाद। तो इन पे अगर आप ज्योग्राफी के लिए देखें तो ऊपर मालवा रीजन पड़ता है और नीचे इसका काफ़ी इन्फ्लुएंस विजयनगर का है। तो मालवा और विजयनगर का जो लेपाक्षी है, इनके लग, इनका इन्फ्लुएंस सबसे पहले इन डेक्कन के लघु चित्रों पर देखा गया। सो सी हमारा सही जवाब है। गोलकोंडा से सबसे पहले पांच लघु चित्र डैश में संकलित यानी कंपाइल किए गए थे। ए नजुम अल उलूम उस टाइम का इंसाइक्लोपीडिया है जो 1570 में बना और इसमें 876 मिनिएचर्स है जिसमें अलग अलग विषयों पर इंफॉर्मेशन है। बी तारीफ़ हुसैन शाही, हुसैन निज़ाम शाह वन जो अहमदनगर से थे उनके बारे में उसमें पोएम्स लिखी गई हैं। डी डेक्कनी रागमाला बहुत बाद में बनी थी। सी दीवान ऑफ हाफिज हमारा सही जवाब है क्योंकि इसमें वो पांच लघु चित्र इंक्लूड किए गए हैं। सो सी हमारा सही जवाब है। आगे चलते हैं। मुगल और दक्कन शैली के लघु चित्रों में किन दो शासकों के सिर के चारों ओर हरे रंग का निम्बस या प्रभा मंडल है? ये दोनों पेंटिंग्स आप देख सक, देख सकते हैं। पहली marriage procession of Dara Shikoh, Shahjahan के अराउंड हरे रंग का हेलो है और दूसरे में सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह के अराउंड भी हरे रंग का हेलो है। रॉयल लोगों को अलग से दिखाने के लिए ये वाली चीज़ यूज़ की जाती थी, उनके अराउंड हेलो बना दिया जाता था। तो बी शाहजहां और सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह हमारा सही जवाब है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी डेक्कन कला की विशेषता नहीं है? ए अरबी गुंबद हमें मिनिएचर्स में नजर आते हैं। बी गोल्डन स्काई सुनहरा आसमान भी है। फिर डी पृष्ठभूमि में फ्लोरल डिजाइन भी बने हुए हैं। लेकिन सी मोटा लाल हाशिया अगर आपको याद हो तो ये पहाड़ी की विशेषता है, डेक्कन की नहीं है। तो सी हमारा सही जवाब है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने दक्कन कला को प्रभावित नहीं किया? ये हम डिस्कस कर चुके हैं। लिपाक्षी भित्ति चित्र और हम्पी उस टाइम पे उनके आसपास, डेक्कन के आसपास काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंसेस थे। पर्शिया का प्रभाव, फारसी प्रभाव भी, टर्किश इन्फ्लुएंस भी उनमें था, लेकिन डी पहाड़ी इन्फ्लुएंस डेक्कन तक नहीं पहुंचा था। सो डी पहाड़ी कला हमारा सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सी हजरत निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो पेंटिंग की विषय वस्तु है? ये आंसर काफ़ी आसान है। डी एक सूफी संत अपने शिष्य द्वारा बजाए जा रहे संगीत को सुन रहे हैं। सो डी हमारा सही जवाब है। नेक्स्ट, हजरत निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो पेंटिंग में डैश संतुलन यानी बैलेंस का उदाहरण देखा जा सकता है। बैलेंस या संतुलन तीन प्रकार का होता है, सिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल और रेडियल। इस पेंटिंग में एसिमेट्रिकल बैलेंस है, संतुलन है, क्योंकि यहाँ पे लेफ्ट साइड पे जो फिगर है अमीर खुसरो की, उसको राइट साइड पे थोड़ी हैवी फिगर और ट्री के साथ बैलेंस किया गया है। सो इसमें ए हमारा सही जवाब है। और इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरा कला के सिद्धांत वीडियो देख सकते हैं जो मैंने काफ़ी देर पहले अपलोड किया है।
अब दो क्वेश्चन फिर से match the tables. Table one, सभी महिलाओं के समान चेहरे हमें पेंटिंग कृष्णा विद गोपीज में नजर आते हैं, सिवाय कपड़ों और कम्प्लेक्शन के बाकी बनावट काफ़ी मिलती जुलती है। फिर सेकंड, सफ़ेद या ग्रे रंग के बड़े क्षेत्रों को चित्रित किया गया है। ये विशेषता थी नैनसुख की। ऊपर आप पेंटिंग्स भी देख सकते हैं, इसमें काफ़ी वाइट और ग्रे एरियाज हैं। फिर third, Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan, इसमें हमें सामान ले जाते हुए लोग नजर आ रहे हैं। फिर फोर्थ, महान संरक्षक और पारखी संसार चंद, ये थे कांगड़ा सब स्कूल के। सो फर्स्ट यानी one C, two D, three B and four A हमारा सही जवाब है। Next question table one, first Golconda sub school है डी चांद बीबी प्लेइंग पोलो का। सेकंड, चांद बीबी प्लेइंग पोलो में हमें झील में सफ़ेद जलीय पक्षी और कमल के फूल दिखते हैं। थर्ड, हैदराबाद सब स्कूल है ए हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का। और फोर्थ, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का विषय वस्तु है सूफी संवाद। सो फोर्थ one D, two C, three A, four B हमारा सही जवाब है। अगला प्रश्न है, जयपुर में जिस स्थान पर पेंटिंग बनाई और संग्रहित की जाती थी उसे डैश कहा जाता था। मंडी बोलते थे स्टूडियोज को बीकानेर के। मरम्मत खाना और वसली घर शब्द हैं जो मरम्मत और वसली से बनाए गए हैं क्वेश्चन के लिए। सी सूरत खाना हमारा सही जवाब है। अगर आपको ध्यान हो तो जयपुर उपशैली में जयसिंह, जिनके नाम पर जयपुर का नाम पड़ा, उन्होंने सूरत खाना को रीऑर्गेनाइज करके उसमें पेंटिंग्स को संग्रहित और कलेक्ट करना शुरू किया था। सो सी सूरत खाना हमारा सही जवाब है। अब अगला क्वेश्चन सामग्री और बनाने की विधि से है, यानी मेथड और मटेरियल से। रंगाई के बाद उपयोग की जाने वाली उस तकनीक का नाम बताइए जिसमें पेंटिंग में चमक लाने के लिए पेंटिंग के पीछे एक पत्थर को रगड़ा जाता है। इस पत्थर का लोकल नेम था घोटा और इस टेक्निक का लोकल नेम था घोटाई। खड़िया बोलते हैं वाइट पिगमेंट पिगमेंट जो पेंटिंग में यूज होता था। वसली है पेपर का नाम। माउंटिंग होता है फ्रेमिंग से पहले जो किया जाता है पे, उसको पेंटिंग को नीट बनाने के लिए। और बर्निशिंग वो टेक्निक है जिसमें घोटा यानी अगेट नाम के पत्थर को पेंटिंग के पीछे रगड़ के उसमें चमक भी लाते थे और पूरी पेंटिंग को एक सार करते थे। सो सी बर्निशिंग हमारा सही जवाब है। अब फिर से assertion on reasoning. Sculpture applied और ग्राफिक्स के जो सैम्पल पेपर थे उसमें केस स्टडी क्वेश्चंस ही आए, असर्शन रीजनिंग नहीं थे। केस स्टडी काफ़ी आसान थे क्योंकि उसमें पैराग्राफ जो एक्सप्लेनेशन दी थी वो पेंटिंग्स की थी और बाकी रिलेटेड क्वेश्चंस भी काफ़ी आसान हैं। तो असर्शन ऑन रीजनिंग हम थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं। अब ये दो दो question. First assertion statement, Deccan के लघु चित्रों के बाद के हिस्से में प्रबल मुगल प्रभाव है। ये बिल्कुल सही है क्योंकि मुगल प्रभाव यहाँ पर काफ़ी देखा गया।
रीजन में लिखा है क्योंकि औरंगजेब काल के दौरान कई मुगल चित्रकार दक्कन चले गए। ये बिल्कुल सही है, औरंगजेब काल में पेंटिंग ज़्यादा डेवलप नहीं हुई तो चित्रकार ऊपर पहाड़ी और नीचे दक्कन की तरफ शिफ्ट हो गए थे। तो फर्स्ट वन यानी बोथ दोनों ए और आर सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है, हमारा सही जवाब है। अब last question A assertion statement में लिखा है Chand Bibi playing polo with her companions Hyderabad sub school से है। ये गलत है क्योंकि ये पेंटिंग गोलकोंडा सब स्कूल से है। फिर आर में लिखा है यह पेंटिंग दक्कन क्षेत्र की शाही महिलाओं के तत्कालीन जीवन शैली को दर्शाती है। ये बिल्कुल सही है। उस टाइम की एक्चुअली हमें विमेन लिबरेशन का ही ये टॉपिक नज़र आता है क्योंकि शाही महिलाएं उस टाइम पे पोलो खेल रही हैं। तो फोर्थ यानी ए गलत है लेकिन आर सत्य है, हमारा सही जवाब है। अभी के लिए इतना ही। एमसीक्यू बुकलेट्स क्लासेस टेंथ और ट्वेल्थ के लिए दोनों अवेलेबल हैं। कोई फ्रीलांस आर्टिस्ट अगर वीडियो देख रहे हैं, आर्टिस्ट स्टेटमेंट या राइटअप्स के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये वीडियोस हैं जो मैं हिंदी और इंग्लिश में अलग-अलग बना चुकी हूँ। सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। मेरी तरफ से बहुत सारी best wishes. Thank you very much and good bye.